हेले दोस्तो वेलकम टो मैं चैनल दोस्तो देखिए आज मैं आपको यह एक सिंगल कलर की बिल्कुल अलग तरह की डिजाइन बताने वाली हूं बिल्कुल प्रिस्ट डिजाइन है दोनों तरफ से यह डिजाइन बनती है और बन के बहुत ही सुन्दर लगती है आप इसको बॉ प्रोजेक्ट में बनाएंगे बहुत अच्छे से पृट आएगी बैसीखिल leg कार्डि गंस आ यह कोटी में डाल यह आप चाहे तो जयन स्वेटर में बी डाल सकती है डिजाइन बहुत easy है और बना बन भी जाता है बहुत जल्दी तो ऐसा बस time लेता है तो आप अपने हिसाब से इसको किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकती है तो चलिए इसको बनाने के लिए आपको फंदे की कोई काउंटिंग की दिकत नहीं है आप और नंबर, इविन नंबर किसी भी नंबर के फंदे में इसको बना सकती है जो आपका प्रोजेक्ट है ये देखिए ये इसकी राइट साइड है और ये इसकी रॉंग साइड है देखिए बहुत ही घनी बिनाई है ये और दो सलाहियों में बन के यह डिजाइन तयार हो जाती है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इसको यह देखिए बिलकुल स्टार्टिंग से हम इसको बिनना स्टार्ट करेंगे तो यह देखिए दो फंदे यह एक साथ लेंगे इसको पीछे कर देंगे ऐसे और इसको हम बीन लेंगे इस तरह स अब देखिए ये जो दोनों फंदे है इसमें से एक फंदा हम बस गिराइगे दूसरे फंदे को हम सलाई पर रहने देंगे अब इस दूसरे फंदे के साथ ही फिर एक और फंदा लेंगे ऐसे और इसको पीछे कर देंगे और फिर से इसको हम सीधा बिन देंगे इस बिनाई को ढीला ही रखिएगा बहुत टाइट मत करिएगा फिर से ये आगे वाले फंदा गिरा देंगे और पीछे वाले फंदे को हम सलाई पे ही रहने देंगे फिर देखिए इसको और अगला एक फंदा और लेंगे औ पीछे की तरफ करते हुए सीधा बिन देंगे आगे वाले फंदे को गिरा देंगे ऐसे और पीछे वाले फंदे को हम सलाई पे ही रहने देंगे अगर गिल जाता है तो आप इस तरह से इसको उठा लीजिए अब देखिए ये फंदा इसके पीछे वाला फंदा पीछे सीधा बिनेंगे इस तरह से आगे वाले फंदे को आप ऐसे गिरा दीजिए पीछे वाला फंदा सलाई पे फिर से तो फंदा हर बार दो फंदा ही रहेगा इस तरह से आगे वाले फंदे को हम गिरा देंगे पीछे वाला फंदा हमारा सलाई पे रहेगा और इस पीछे वाले फंदे क इसी तरीके से पूरी सलाई हमारी सीधे तरफ से बनेगी, पीछे की तरफ हम बीनेंगे, ऐसे दो फंदा लीजिए, सलाई पीछे कर दीजिए और दो का एक कर दीजिए, ऐसे और ये फंदे हम गिरा देंगे, इस तरह से ऐसे और ऐसे, दो फंदे एक संग पीछे की तरब सीधा आगे वाला फंदा गिरा देंगे और पीछे वाले फंदे को हम रहने देंगे सलाई पे और इस पीछे वाले फंदे के संग हम एक फंदा और लेंगे और इसको भी इस तरह से बिन देंगे तो पूरी सलाई हम इसी तरीके से बीनेंगे सीधी तरफ से इस तरह से जल्दी बन जाता है बस एक बार आप ऐसे हाथ सेट कर लीजिए तो दो फंदे एक सन पीछे की तरफ ये फंदे जो है ये बिल्कुल लूज रखी का देखिए सलाई जी इसे ऐसे एक तरफ से दूसरी त बनेगा तो ये देखिए ऐसे पीछे की तरफ इस तरह से तो पूरी सीधी सलाई इसी तरीके से हम निकाल लेंगे कि ये देखिये किनारों पे ऐसे ही यह देखिए, लास्ट के दो फंदे, इसको निकालके और एकदम किनारे वाला एक फंदा इसी तरह से हम सिंगल बिन देंगे तो यह हमारी रैट सैट से यह लाइन कम्प्रीट हो गई रॉंग सैट से भी सेम इसी तरीके से बिनेंगे, बस फर्क है कि इधर को जाएगी सलाईया तो सबसे पहले दो फंदा लेके उल्टा बिनेंगे पहला फंदा यह जो है इसको आप गिरा दीजिए अब इसके बाद से यह फंदा दूसरा वाला जो था और एक और फंदा लेके ऐसे उल्टा बिन लेंगे और यह फंदा गिरा देंगे फिर से दो फंदे यह फंदा पहला वाला फंदा जो है आगे का इसको गिरा दीजिए फिर पीछे वाले फंदे के संग एक और फंदा एट करेंगे ये गिरा दीजिए इस तरीके से ये रॉंग साइट से भी हम बिनाई कर लेंगे ऐसे ये देखिए आराम से बन जाता है ये बस पहला फंदा गिरा दीजिए दूसरे फंदे को सलाई पे रहने देंगे इस दूसरे फंदे के संग हम एक फंदा और लेके उल्टा बिन लेंगे ये देखिए दो फंदे एक संग रहेंगे इस तरह से पूरी सलाई इसी तरीके से हम बिन के कम्प्लीट कर लेंगे देखिए ये देखिए इसी तरीके से लास्ट तक हम बिनाई कर लेंगे दो फंदे एक संग पीछे वाले फंदे को सलाई पे रहने देंगे एक और फंदा लेंगे ऐसे फिर इस फंदे के साथ ही एक और फंदा अब इस फंदे को गिरा देंगे फिर देखिए इसके संग एक और फंदा इसी तरह से दो दो फंदे लेते हुए हम इस डिजाइन को बनाते जाएंगे, यह देखिए, पहला फंदा गिरा देंगे, दुसरे वाले फंदे के संग, एक फंदा और इस तरह से, यह, लास्ट में दो फंदा, यह देखिए, ऐसे, फिर लास्ट वाले फंदे को उल्टा, तो यह देखिए इन्ही दो सलाईयों को हम बिनते जाएंगे तो हमारा यह जो डिजाइन है वो बनता जाएगा जिक जक डिजाइन के हमारा पैटर्न आएगा यह देखिए इस तरीके से और यह बनके बहुत ही खुबसूरत लगता है आप इसको बार्डर की जगा बना सकती है क्योंकि यह बहुत ही टाइट बनता है तो इसमें बार्डर आपके बहुत अच्छे से बनके आएंगे तो देखिए फ्रेंट्स मुझे उम्मीद है कि आपको इस डिजाइन जरूर पसंद आएगी अगर आपको इस डिजाइन पसंद आता है तो आप इसको जरूर लाइक करिएगा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब न